हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि यूट्यूब के वीडियोस को अपने फ़ोन गैलरी में किस तरीके से सेव करते हैं। तो चलिए बिना देर किए वीडियो को शुरू करें। इसके लिए सबसे पहले आपको यूट्यूब में जाना है और वहाँ पे आप जो भी वीडियो डाउनलोड करना चाहते हैं उसके लिंक को आपको अपने व्हाट्सएप में शेयर करना होगा। मैं आपको किसी एक वीडियो का लिंक शेयर करके दिखा देती हूँ। जैसा कि मान लीजिए मेरे को ये वीडियो डाउनलोड करना है तो इसके लिंक को मैं शेयर करूँगी। लिंक शेयर करने के लिए जो कॉर्नर में थ्री पॉइंट्स दिए हैं यहाँ पे मैंने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे शेयर का ऑप्शन दे रहा है, इस पर मैं क्लिक करूँगी और इस पर क्लिक करते ही मुझे ढेर सारे ऑप्शन दिखेंगे जहाँ पे मैं इस लिंक को शेयर कर सकती हूँ। मुझे व्हाट्सएप में शेयर करना है तो इस पर क्लिक करूँगी। इस पर क्लिक करते ही व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट लिस्ट का पेज खुलेगा। यहाँ पे मैंने अपने नंबर पे क्लिक करके इस लिंक को शेयर कर लिया है। इस वीडियो के लिंक को कॉपी करने के लिए इस वीडियो के लिंक पे मैं थोड़ी देर के लिए प्रेस करूँगी तो ये ऑटोमेटिक कॉपी हो जाएगा। और ये देखिए कॉपी हो गया है। वीडियो की लिंक कॉपी होने के बाद अब हम चलेंगे गूगल क्रोम पे। गूगल क्रोम पे क्लिक करने के बाद ये ओपन हो जाएगा। इसके बाद हमें सर्च बॉक्स में ऑनलाइन वीडियो डाउनलोडर आप देख सकते हैं, यहाँ लिखा हुआ है ऑनलाइन वीडियो डाउनलोडर, ये लिख के हमें सर्च करना है। तो ये मैंने लिख के सर्च किया। सर्च करने के बाद कुछ इस तरीके का पेज ओपन होगा, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे फर्स्ट लिंक को छोड़ के जो सेकंड लिंक है जिसमें लिखा हुआ है Y two mate dot com, ये जो लिखा हुआ है Y two mate dot com, इस पे हमें क्लिक करना है। इसके बाद हमें यहाँ पे एक रेड कलर का बॉक्स दिखेगा, इस पे हमें थोड़ी देर के लिए प्रेस करना है। प्रेस करते ही पेस्ट का ऑप्शन आएगा, इस पे हमें क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करते ही जिस वीडियो की लिंक को आपने कॉपी किया है वो वीडियो दिखने लगेगा। साथ ही ढेर सारा ऑप्शन भी देगा आपको। आप जितने एमबी की वीडियो को डाउनलोड करना चाहते हैं आप उतने एमबी की वीडियो को डाउनलोड करें। यहाँ पे मैंने इस वाले पे क्लिक किया है। इस पे क्लिक करते ही डाउनलोडिंग की प्रोसेस शुरू हो जाएगी। और उसके बाद यहाँ पे ये जो येलो वाली स्ट्रिप दिख रही है पूरा ग्रीन होने के बाद फिर से हमें एक डाउनलोडिंग का ऑप्शन देगा, या ये देखिए यहाँ पे दे रहा है, इस पर हमें क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही हमारे वीडियो की डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगी। ये देखिए ये शुरू हो गया है। यहाँ पे आप ऊपर से नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो आपको वीडियो डाउनलोडिंग की स्टेटस पता चलेगी। ये देखिए मेरा वीडियो डाउनलोड हो गया है। चूँकि ये बहुत छोटा था इसलिए बहुत जल्दी डाउनलोड हो गया है। और ये देखिए ये वाला वीडियो ही है जिसको मैंने डाउनलोड किया है। इसको आपको मैं फ़ोन गैलरी में भी जाके दिखा देती हूँ। इसके लिए मैंने अपने फ़ोन गैलरी पे क्लिक किया। इसके बाद मैंने एल्बम पे क्लिक किया।
और एल्बम पे क्लिक करते ही ये जो रिसेंट का ऑप्शन दे रहा है इस पर क्लिक किया। यहाँ पे रिसेंटली यानी अभी जो मैंने वीडियो डाउनलोड किया है वही दिख रहा है और आप देख सकते हैं कि वही सेम वीडियो है जिसको मैंने कॉपी किया था। फ्रेंड्स, ये रही कुछ इजी से स्टेप्स, इसको फॉलो करके आप किसी भी वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं। आज की वीडियो कैसी रही आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.